नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का ATULYA RAS के इस डिजिटल प्लेटफॉर्म पर। और दोस्तों, जैसा कि हमने शुरू किया था REET साइकोलॉजी का सिलेबस और बड़े अच्छे से अपना सिलेबस चल रहा है। दो यूनिट दोस्तों अपनी कंप्लीट हो चुकी है। आज अपनी तीसरी यूनिट को शुरू करने जा रहे हैं और तीसरी यूनिट के अंदर हम जो टॉपिक शुरू करने जा रहे हैं वो है हमारा विभिन्न अधिगमकर्ताओं की समझ। तो यहाँ पर देखिएगा, ये हमारी यूनिट फर्स्ट थी, ये हो गई। सेकंड यूनिट भी पूरी हमने कर ली है और इसका पूरा वीडियो भी मैंने डाल दिया है। मुझे उम्मीद है क्लासेज आपको अच्छी लग रही है और आपको काफ़ी इससे फ़ायदा हो रहा होगा। और सच में फ़ायदा हो रहा है या कुछ कहना चाहते हैं तो प्लीज़ कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा। तो आज जो अपने शुरू करेंगे वो करेंगे यूनिट नंबर तीन। तीसरी यूनिट सबसे छोटी यूनिट है क्योंकि यहाँ ज़्यादा कंटेंट नहीं है, लेकिन फिर भी इम्पोर्टेंट है। तो यहाँ टोटल अपने तीस क्वेश्चन आने हैं। ज़रूरी नहीं है कि जो अपने पांच यूनिट हैं हर में से छः क्वेश्चन ही आए, किसी एक में से ज़्यादा भी आ सकते हैं। जैसे बाल विकास की बड़ी है, अधिगम वाली बड़ी है तो यहाँ से दो आ सकते हैं, छः के बजाय सात आ सकते हैं, और ये छोटी है तो यहाँ से एक आधा क्वेश्चन कम भी आ सकते हैं। तो यहाँ देखिएगा विभिन्न अधिगमकर्ताओं की समझ हमारा पहला टॉपिक, दूसरा है अधिगम में आने वाली कठिनाइयाँ, बिल्कुल सिंपल सा, और ये तीसरा टॉपिक है समायोजन की संकल्पना, ये भी आसान सा है। यहाँ से एक क्वेश्चन आपका डेफिनेट आता है और इनमें से एक से दो क्वेश्चन आते हैं, तीन और एक यहाँ से, तो मैक्सिमम चार एक क्वेश्चन इस यूनिट से आपके आ सकते हैं। बहुत ज़्यादा क्वेश्चन यहाँ से नहीं आने हैं, लेकिन कंटेंट है, आसान कंटेंट है, कंटेंट है, लेकिन फिर भी चलिएगा हम एक एक चीज़ को समझेंगे और पूरा अच्छे से हम इसको पढ़ेंगे और डिस्कस करेंगे। अगर इस टॉपिक को हम देखें विभिन्न अधिगमकर्ताओं के समझ, ये नाम पे थोड़ा सा पिछड़े बालक, विमंदित बालक, प्रतिभाशाली, सृजनशील, अलाभान्वित, वंचित, विशेष आवश्यकता वाले बालक, अधिगम अक्षमता युक्त बच्चे, अगर इनको वैसे सारगर्भित रूप में देखें तो ये सारे के सारे जो हैं ये सभी विशिष्ट बालक की श्रेणी में आते हैं। तो दोस्तों इसको अच्छे से पढ़ने के लिए सबसे पहले हम विशिष्ट बालकों को देखेंगे, जिसमें हम अपने एक दो चीज़ें फालतू ही देखेंगे, और क्योंकि वो किसी न किसी से तरीके से व्यक्तित्व से भी संबंधित है। पहले अपने विशिष्ट बालक देखेंगे और उसके बाद में ये जो भी अपने अलाभान्वित बच्चे हैं, विशेष आवश्यकता वाले बच्चे हैं, अधिगम अक्षमता वाले बच्चे हैं, इनके बारे में हम अध्ययन करने वाले हैं। लर्निंग डिसेबिलिटी वाले जो बच्चे हैं ना, यहाँ से यहाँ से आपके एक आधा क्वेश्चन आता ही आता है, एक क्वेश्चन लगभग आ जाता है। तो चलिएगा बात करें विशिष्ट बालक, और अगर इस शब्द को हम देखें विशिष्ट बालक कौन सा है, विशिष्ट वही है जो सामान्य नहीं है, स्पेशल है ना। जैसे हम कहें भी कोई भी व्यक्ति सामान्य व्यक्ति में हाइट साढ़े छः के आसपास होगी, जितने शरीर का आकार होना चाहिए, हाइट वेट वगैरह सब कुछ सही होगा। लेकिन विशिष्ट किसमें कहेंगे? मान लीजिए कोई आठ फुट का है या कोई चार फीट का ही रह गया है, तो विशिष्ट यानी जहाँ चीज़ें जो हैं वो एवरेज से ऊपर या नीचे हो, हम उसे स्पेशल कहेंगे। स्पेशल का मतलब क्या हो गया? आपके अकॉर्डिंग है, या तो वो बहुत ज़्यादा है या वो बहुत कम है। चलिए इसकी आसान सी भाषा में हम इसको समझें तो विशिष्ट बालक हम ऐसे बालकों को कह सकते हैं या ऐसे बालक होते हैं जो न केवल शारीरिक बल्कि मानसिक विशेषताओं में सामान्य बालक से अलग होते हैं। विशिष्ट बालक हम ऐसा कह सकते हैं कि ऐसे बालक होते हैं जिनके शारीरिक और मानसिक विशेषताएं सामान्य बालक से बिल्कुल डिफरेंट होती हैं। क्या कहा हमने? फिर देखिएगा, हम बात करेंगे शारीरिक और मानसिक विशेषताएं अगर सामान्य बच्चे जैसी है तो सामान्य है ही, लेकिन सामान्य से बहुत ऊपर हो सकती है, नीचे हो सकती है। अगर ऐसा है तो हम उसे विशिष्ट बालक की श्रेणी में रखेंगे। ऐसे बालक शारीरिक मानसिक ऐसे बालक जो होंगे यानी विशिष्ट बालक जो होंगे वो शारीरिक मानसिक सामाजिक संवेगात्मक रूप से या तो सामान्य से आगे होंगे या सामान्य से बहुत ही पीछे रहेंगे दोस्तों। तो यहाँ हमने ध्यान दिया भी शारीरिक रूप से, मानसिक रूप से, सामाजिक रूप से, संवेगात्मक रूप से किसी दृष्टि से वो सामान्य बालक से या तो आगे होंगे या सामान्य बालक से क्या होंगे, बहुत ही पीछे होते हैं। सामान्य बालकों की बुद्धि लब्धि हम कहें भी सामान्य बालक कौन से, जिनकी आईक्यू 90 से 110 होती है वो सामान्य है, यानी 90 से नीचे चले जाएंगे और 110 से ऊपर चले जाएंगे तो वो विशिष्ट की श्रेणी में आते चले जाएंगे। इनसे उच्च या निम्न बुद्धि लब्धि यानी आईक्यू, इनसे ऊंची या नीची आईक्यू वाले बच्चे अपने विशिष्ट बालक की श्रेणी में रख सकते हैं दोस्तों। तो कौन से बालकों को रखेंगे? ऐसे बालक जिनकी आईक्यू सामान्य से ऊपर या नीचे है, सामान्य बालक की होती है 91 से 110 तक होती है, उससे ऊपर या नीचे है तो हम उसे विशिष्ट बालक कह देंगे। ये एक हैक की परिभाषा है, बहुत अच्छा इन्होंने समझाया, इसीलिए यहाँ अपनी चर्चा कर रहे हैं। एक विशिष्ट बालक ऐसा बालक है जो किसी एक या कई गुणों की दृष्टि से सामान्य बालक से पर्याप्त मात्रा में भिन्न होता है। अब यहाँ ले दे करके अपने बात एक ही समझ पा रही हैं कि उसकी जो विशेषताएं हैं ना, हर बालक की अपनी विशेषताएं होती है, कुछ उसमें स्पेशल क्वालिटीज होती है जो सामान्य बालकों में नहीं होती हैं। जैसे सामान्य बालकों की आंखों का रंग हमारे यहाँ पर काला होता है या थोड़ा ब्राउन मिलेगा, लेकिन किसी की आंखें ग्रीन है मान लीजिएगा, या किसी की आंखें ब्लू है तो वो क्या हो जाएगा, बिल्कुल अलग हो गई ना। तो यही अपने कह रहे हैं शारीरिक रूप से, मानसिक रूप से। अब हम एक किताब को पढ़ने में तीन दिन लगाते हैं और कोई बच्चा हो सकता है ऐसा जो एक घंटे में पढ़ पा रहा है, एक दिन में पढ़ पा रहा है, या फिर हफ्ते तक नहीं पढ़ पा रहे हैं। तो ऐसी अगर कोई विशेषता है, चाहे वो मानसिक रूप से हो चाहे शारीरिक रूप से हो, वो सामान्य से भिन्न है तो हम उसे विशिष्ट बालक की श्रेणी में रखेंगे। यही हैक महोदय भी कह रहे हैं।
विशिष्ट बालकों के प्रकार की बात करें, हम किन किन बालकों को विशिष्ट बालकों की श्रेणी में रख सकते हैं। कुछ एक टाइप यहाँ हम देखें, जैसे मान लीजिएगा कोई प्रतिभाशाली बालक है, कोई पिछड़ा बालक है, मंदबुद्धि बालक है, समस्यात्मक बालक है, बाल अपराधी है, दिव्यांग है या सृजनात्मक बालक है। ये सभी एक प्रकार से हमारे विशिष्ट बालकों की श्रेणी में आते हैं। हालांकि डायरेक्ट ये आपको लिखे हुए नहीं मिलेंगे, लेकिन हमें पढ़ना सारा है क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन आते हैं। एक दो क्वेश्चन देखो इस तरह के आते हैं जो हमारे डायरेक्ट सिलेबस में नहीं होते, लेकिन कहीं ना कहीं हमारे सिलेबस का पार्ट हुआ करता है। अब हम थोड़ी बात कर लेते हैं प्रतिभाशाली बालक के विषय में। सबसे पहले हम यहाँ पर किसको देखेंगे, प्रतिभाशाली बालक को देखेंगे। इसमें थोड़ा टाइम लगेगा, बाकी जो हैं दो दो तीन तीन करके लगभग दो क्लासों में अपने सारे विशिष्ट बालक हो जाएंगे। दो से तीन क्लासों में ये अपना टॉपिक कंप्लीट हो जाएगा। सबसे पहले हम बात करेंगे प्रतिभाशाली बालक किसे कहते हैं। प्रतिभाशाली बालक ऐसे बालक जिनमें प्रतिभा होती है। प्रतिभा किसमें होती है, तो अभी हमने बात की कि ऐसे बालक जिनकी बुद्धि लब्धि सामान्य से तो ज़्यादा है, बल्कि 140 से अधिक होगा। ये क्वेश्चन आपके आ जाता है। अब ये क्वेश्चन ऐसा है जो बुद्धि वाले टॉपिक में आता है, बुद्धि मापन में भी आता है और यहाँ भी आता है। ऐसे बालक जिनकी आईक्यू 140 या उससे अबव है तो हम उसे प्रतिभाशाली बालक की श्रेणी में रखते हैं। तो क्या 90 वाला सामान्य प्रतिभाशाली होगा? नहीं जी। 110 वाला नहीं, 120 वाला नहीं। 140 से प्लस जिसकी आईक्यू है उसे अपने मान सकते हैं कि ये बच्चा जो है वो प्रतिभाशाली बच्चा है। और ऐसे बच्चे जो होंगे वो अपने आयु स्तर से उच्च आयु स्तर का कार्य कर सकते हैं। जैसे मान लीजिएगा अपनी जिस आयु में है, छः साल की आयु में है या छठी क्लास में है वो, तो सातवीं आठवीं वाले कामों को भी बड़ी आसानी से कर सकता है। तो ऐसे बच्चे को हम क्या कहेंगे, उच्च स्तर वाला प्रतिभाशाली बच्चा कहते हैं। जैसे रामानुजन जो थे ना, लेकिन अपने विषय में वो प्रतिभाशाली थे, तो उनको अपनी कक्षाओं से बड़ी कक्षाओं के बच्चों को तो वो पढ़ाया करते थे, ठीक है। तो कोई चीज़ उनमें बाकी बच्चों से क्या थी, अलग थी। हालांकि बाकी सब्जेक्ट उनको नहीं आते थे, मैथ ही उनको अच्छा लगता था। इनमें विकास की संभावनाएं भी क्या होंगी, प्रतिभाशाली बालक होंगे, विकास की संभावनाएं ज़्यादा होती है। टीचर भी ऐसे बच्चों पे थोड़ा ध्यान ज़्यादा दिया करता है। परिभाषाएं परिभाषाएं जो हैं ये अपने को स्पष्ट करेगी कि बालक प्रतिभाशाली बालक अपने किसको कह सकते हैं। टर्मन बहुत अच्छा इन्होंने कहा, प्रतिभाशाली बालक शारीरिक विकास, शैक्षणिक उपलब्धि, बुद्धि और व्यक्तित्व में सामान्य से वरिष्ठ होता है। सामान्य से वरिष्ठ मतलब सामान्य से ज़्यादा होती हैं इसमें। सामान्य बालक में जो शारीरिक विकास होता है, शैक्षणिक उपलब्धि होती है, यानी इनके नंबर जो है वो क्लास में ज़्यादा आएंगे, इनका व्यक्तित्व बाकियों से अच्छा होता है, शारीरिक विकास भी अच्छा होगा, हष्टपुष्ट होंगे, बिल्कुल स्वस्थ आपको दिखाई देंगे। टर्मन और मेरिल, टर्मन और मेरिल भी यही मानते हैं कि 140 से अधिक जिसकी आयु आईक्यू है वो सभी बच्चे क्या कहलाएंगे, प्रतिभाशाली बच्चे कहलाते हैं। 140 से अधिक आईक्यू वाले बच्चे प्रतिभाशाली बच्चे कहलाते हैं। टर्मन और मेरिल के अनुसार 140 से अधिक आईक्यू वाले बच्चे।
इसी तरह से टर्मन और ओडेन, टर्मन और ओडेन क्या कहते हैं, ये जो बालक हैं कौन से प्रतिभाशाली, शारीरिक गठन, सामाजिक समायोजन, व्यक्तित्व लक्षण और विद्यालय उपलब्धि में सामान्य बालकों से ये क्या होते हैं, श्रेष्ठ होते हैं। ध्यान दीजिएगा, ये बालक शारीरिक गठन, सामाजिक समायोजन, व्यक्तित्व लक्षण, विद्यालय उपलब्धि में सामान्य बालकों से श्रेष्ठ होते हैं टर्मन और ओडेन के अनुसार। ठीक है, यही तो हम बात कर रहे हैं, ये सामान्य से श्रेष्ठ होते हैं। हाँ, यहाँ टर्मन और ओडेन ने क्या कहा, श्रेष्ठ वाले माने हैं, प्रतिभाशाली। हम किसकी बात कर रहे हैं दोस्तों? अब विशिष्ट, विशिष्ट में भी एक कैटेगरी है ना, हमने कहा सामान्य से बहुत ऊंचा हो सकता है, सामान्य से बहुत कमजोर भी हो सकता है। हम सामान्य से ऊंचे यानी अधिक प्रतिभाशाली की बात कर रहे हैं। तो ऐसे बालक शारीरिक गठन उनका अच्छा होगा बाकियों से, सामान्य से, सामाजिक समायोजन, व्यक्तित्व लक्षण और विद्यालय उपलब्धि यानी स्कूल में नंबर भी सामान्य बालकों से इनके हमेशा ज्यादा आते हैं। स्किनर और हेनरीमैन की भी बहुत अच्छी परिभाषा है। प्रतिभाशाली शब्द का प्रयोग उन एक प्रतिशत बालकों के लिए किया जाता है, ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, इसको याद कर लीजिएगा। कक्षा के एक प्रतिशत बालक जो होंगे ना वो प्रतिभाशाली होंगे, जो सबसे अधिक बुद्धिमान होते हैं। यानी कक्षा के या कहीं के भी एक प्रतिशत बालक जो बाकियों से अधिक बुद्धिमान हैं उन्हें अपने क्या कहते हैं, प्रतिभाशाली बालक के रूप में देखते हैं। Crow and Crow, Crow and Crow ने भी बड़ी अच्छी बात कही है। इन्होंने कहा दो प्रकार के होते हैं। अब देखिएगा, ध्यान दीजिएगा, यहाँ हम कहते हैं एक तो जिनकी आईक्यू ज़्यादा है, एक ऐसे बालक जिनकी आईक्यू तो कम है लेकिन वो सृजनात्मक हो सकते हैं, कुछ उनको बनाना आता है, कुछ अलग चीज़ें आती है। जैसे मान लीजिए कोई आर्ट में है, किसी की कला बहुत अच्छी है, किसी की एक्टिंग बहुत अच्छी है, किसी का म्यूजिक बहुत अच्छा है, किसी का स्पोर्ट्स बहुत बढ़िया है, तो वो भी क्या होंगे, प्रतिभाशाली में आते हैं। तो एक तो कौन से आगे जिनकी बुद्धि लब्धि आईक्यू ज़्यादा है, पढ़ाई में अच्छे होते हैं, सामान्य दर्जे के बालकों से श्रेष्ठ होते हैं, उनको अपने प्रतिभाशाली मान लेंगे। दूसरे हम कहें तो फिर जो खेल में अच्छे हैं क्या वो प्रतिभाशाली नहीं है? हाँ जी बिल्कुल हैं, उनकी आईक्यू अच्छी है, बस वो उनका यूज जो है वो कहाँ पर कर रही हैं, स्पोर्ट्स के अंदर वो उसका यूज कर रही हैं। ये हमें अच्छे से समझना पड़ेगा क्रो एंड क्रो के अनुसार। ठीक है, एक और परिभाषा अपने बात कर सकते हैं हेविंग हर्स्ट की। हेविंग हर्स्ट, हेविंग हर्स्ट इसके लिए एक शब्द यूज करते हैं कुशाग्र बुद्धि। कौन सा? कुशाग्र बुद्धि शब्द का यूज करते हैं, कुशाग्र बुद्धि या फिर प्रतिभाशाली जो बालक है वो एक ही है। ये कहते हैं कि ऐसा बालक जो कुशाग्र बुद्धि होगा या प्रतिभाशाली बालक होगा जो निरंतर, इसने एक चीज कही है रेगुलर, कोई एक दिन हो गया उसकी बात अपने नहीं कर रहे हैं, हम बात कर रहे हैं रेगुलर रूप से ये क्या कर रहा है, तो यहाँ जो मुख्य बात है वो ये कहते हैं कि रेगुलर, भाई आकस्मिक ऐसा नहीं कि किसी दिन उन्होंने कोई कार्य अच्छा कर दिया, यानी ये किसी एक कार्य क्षेत्र के अंदर, वो चाहे पढ़ाई का हो चाहे खेल का हो, उसके अंदर निरंतर रूप से वो क्या कर रही हैं, एक अद्भुत कार्य कुशलता दिखा रहे हैं, प्रवीणता दिखा रहे हैं। तो ऐसे बच्चे भी क्या कहलाएंगे, प्रतिभाशाली कहलाएंगे। ये किसने कहा है, हैविंगहर्स्ट ने कहा है कि ऐसा नहीं कि किसी दिन तो किसी बच्चे ने काम बहुत अच्छा कर दिया लेकिन वो बाद में नहीं कर पा रहा है, तो क्या हम उसे प्रतिभाशाली कह देंगे? जी नहीं, हम उसे नहीं कहेंगे। तो दोस्तों ये थे हमारे प्रतिभाशाली बालक के परिभाषाएं और प्रकार। इसके बाद में हम देखें, बात करें कि प्रतिभाशाली बालक की विशेषताएं क्या होती हैं, हम कैसे पहचान सकते हैं कि कोई भी बालक जो है वो प्रतिभाशाली बालक है। सबसे पहली बात, ऐसा बालक जो होगा वो क्या होगा, उसके अध्ययन में बहुत ही ज्यादा रुचि होगी, पढ़ने लिखने में उसको अच्छा लगेगा, वो बहुत पढ़ने लिखने वाला बच्चा होता है, क्लास का जो प्रतिभाशाली बच्चा है पढ़ने लिखने में अच्छा होता है। दूसरी सबसे बड़ी बात, उसके पास में एक व्यापक शब्दकोश होता है, एक वोकेबलरी उसकी बहुत अच्छी होगी, शब्द भंडार उसका बहुत अच्छा होता है। अच्छे मानवीय गुण होंगे, समझदार होगा, दया करुणा जो चीजें उसको चाहिए, सिंपैथी एम्पैथी, वो सब कुछ उसके अंदर होता है, मानवीय गुणों का समावेश होगा। अध्ययन में रुचि होगी, पढ़ना लिखना उसको अच्छा लगता है, व्यापक शब्दकोश होगा, मानवीय गुणों का समावेश उसमें होगा। हाँ, ये एक इंपॉर्टेंट बात है, इनका जीके भी अच्छा होता है। प्रतिभाशाली बालक जो होगा उसका जीके भी अच्छा होगा और इनमें मानवीय गुण जो करुणा दया वगैरह अभी हमने बात की वो इसमें पाए जाएंगे। और इसी के साथ साथ देखिएगा, और इसके अंदर देखिएगा स्वतंत्र निर्णय लेने की क्षमता होगी, इसके अंदर शीघ्र समस्या समाधान, ये कोई समस्या आती है तो उसका तुरंत जो है समस्या का समाधान कर सकता है, सेल्फ डिसीजन ले सकता है, खुद डिसीजन ले सकता है ये। और इनकी आईक्यू अधिक होती है, ये तो अभी हमने बात ही की थी, इनकी आईक्यू जो है वो 140 से प्लस होती है। हालांकि प्रतिभाशाली बालक जो अपने खेल कूद में अच्छे हैं वो भी इसी में आते हैं, लेकिन हाँ आईक्यू इनकी अच्छी होती है, ये अपने मान लेते हैं। अंतर्दृष्टि यानी सूझ जो होगी उनमें अच्छी होती है, इनकी मेंटल एबिलिटी बहुत अच्छी होगी, जल्दी से जो है कनेक्शन जोड़ने में, समस्या समाधान करने में ये बहुत अच्छे होते हैं। क्रियाकलापों में भिन्नता, इनके हर क्रियाकलाप एक दूसरे से भिन्न होते हैं, यानी वैरायटीज इनके अंदर खूब खूब हुआ करती है। और इसी तरह से उच्च तर्क शक्ति, अभी हमने कहा मेंटल एबिलिटी इनकी बहुत अच्छी होती है और ये अमूर्त और कठिन विषयों में रुचि लेते हैं। कठिन विषय, हार्ड जो सब्जेक्ट हैं, गणित विज्ञान वगैरह, उनको पढ़ते हैं ये।
इनकी ज्ञानेंद्रियों का तीव्र विकास होगा, ज्ञानेंद्रियां जिनसे बच्चा ज्ञान प्राप्त करता है। और गृह कार्य होमवर्क उनको दिया जाए, क्लास वर्क का हो, वो भी बड़े अच्छे से कर पाएगा, ये शीघ्रता से कर पा लेता है। इसके बाद हम देखें कि प्रतिभाशाली बालकों को पढ़ाने के लिए अपने कौन सी विधि काम में ले सकते हैं। प्रोजेक्ट मेथड, प्रायोजना विधि जो है, प्रोजेक्ट मेथड जो है वो सबसे बढ़िया माना जाएगा। इसके अलावा निगमन विधि है, ह्यूरिस्टिक विधि है, प्रयोगशाला विधि है, ये अपने सबसे ज़्यादा काम में इसमें ले सकते हैं प्रतिभाशाली बालक को पढ़ाने के लिए। तो दोस्तों ये था प्रतिभाशाली बालक, जिसको हमने इसे अच्छे से डिस्कस किया है। नेक्स्ट क्लास में थोड़ी लंबी रहेगी, उसके अंदर अपने दो तीन और जो हैं विशिष्ट बालक उनका अध्ययन करेंगे। दो से तीन क्लासों में ये टॉपिक अपना कंप्लीट हो जाएगा। मुझे उम्मीद है क्लासेज आपको अच्छी लग रही होगी। सच में अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करके जाइएगा, दोस्तों के साथ में शेयर जरूर कीजिएगा। कल फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ और ढेर सारी नई जानकारियों के साथ। तब तक यूं ही बने रहे हमारे साथ। Thank you very much.